व्यूअर्स नमस्ते। Vanraj Andekar की हत्या को अब पाँच दिन हो चुके हैं और Pune पुलिस ने स्पेशली Crime Branch पहले दिन पाँच लोगों को गिरफ्तार किया था और इसमें से काफ़ी सारे लोग फैमिली के ही थे, यानी आंदेकर फैमिली से ही थे। वनराज की बहनें थी, उनके जीजा जी थे। और दूसरे दिन मानगांव से जो कोकण में आता है, Pune पुलिस ने तेरह लोगों को या तेरह लोग ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया जो सीसीटीवी फुटेज में दिख रहे हैं। तो कुल मिला के तेरह और पाँच इतने लोग Crime Branch अब तक गिरफ्तार कर चुकी है। लेकिन इन्वेस्टिगेशन ये जो आगे बढ़ रहा है, इसमें इस समय कुछ चुनौतियाँ भी है, क्योंकि इस इन्वेस्टिगेशन को लेके अब तीन चार दिन बाद कोई ऑफिशियल Pune पुलिस का बयान नहीं है और इनकी जो कामयाबी है शुरुआती, तो उस कामयाबी के बाद क्या मान के चलें कि सारे हत्यारे पकड़ लिए गए हैं या कोई बाकी है? तो इस पर हमारे सूत्रों से हमें कुछ स्पेसिफिक इनपुट्स मिले हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं Pune पुलिस कमिश्नरेट से। एक, तेरह और पांच जो लोग गिरफ्तार हुए हैं, इस गिरफ्तारी के बाद फुल स्टॉप नहीं लग रहा है। अभी और ऐसे संदिग्ध है जिन्हें गिरफ्तार किया जाना है और Pune पुलिस की Crime Branch इस पे काम कर रही है। दूसरी बात, Crime Branch के सामने ये चुनौती है इस समय कि ये जो तेरह लोग गिरफ्तार हुए, ये सारे यंग लड़के थे, तो इसमें तीन लोग ऐसे हैं जो, जो बालक है, यानी जो अभी एडल्ट नहीं है, तो इन पे जो केस है वो जेजेबी में चलेगा, जुवेनाइल justice बोर्ड में। पॉर्श केस में आपने देखा था कि इतने संगीन अपराध के बाद भी पहले ही दिन जुवेनाइल justice बोर्ड ने जो बालक गाड़ी चला रहा था उसे जमानत दे दी थी। तो इस केस में चूंकि अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, चुनौती यह है पुलिस के सामने या Crime Branch के सामने कि यह पता करना कि ये जो जुवेनाइल है तीन, इनका एक्चुअल रोल क्या था। क्या ये वही लोग हैं जिन्होंने वनराज पे वार किया था, या वे वो लोग हैं जो उन गाड़ियों पर आए थे या गाड़ी चला रहे थे, या फिर ये वो लोग हैं जिनका डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इस केस से हथियार देने को लेकर या कोई इंफॉर्मेशन देने को लेकर या और किसी भी तरीके से कोई सहयोग रहा। तो पुलिस के सामने जेजेबी में ये साबित करना कि इनका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है और इन्होंने क्या किया, ये एक बड़ी चुनौती है। और आने वाले समय में हम देखेंगे कि Crime Branch इसे, अ, कितने अच्छे से निभाती है, क्योंकि Crime Branch अगर इसे स्ट्रांगली पुटअप करके इस, इसे सक्सेसफुली पुटअप करती है तभी जाकर इस केस में इन पर स्ट्रांग एक्शन हो सकता है। अदरवाइज आप जानते हैं जेजेबी, अ, की जो का जो कानून होता है उसके तहत अगर कोई अठारह साल से कम है तो संगीन से संगीन अपराध में भी, अ, जो, जो कानून है वहां पर, अ, उस बंदे को जुवेनाइल होम में रखा जाता है, ना कि जेल में। तो ये एक पुलिस, अ, Pune पुलिस के सामने बड़ी चुनौती है जिसे Crime Branch स्ट्रांगली जिस पर काम कर रही है। और आखिरी सबसे बड़ी चीज वो ये कि इन लोगों के साथ, इन ये जो युवक जिन लोगों ने आकर हमला किया, इनके पास जो हथियार थे, ऐसा माना जा रहा है कि इसमें से कम से कम तीन पिस्टल्स या तीन जो बंदूक है, तीन लोगों के पास बंदूक थी जिससे फायर किया गया था, राउंड्स फायर हुए थे, पांच राउंड की फायर होने की बात पहले ही दिन जॉइंट सीपी रंजन कुमार शर्मा ने कही थी।
और कुछ धारदार हथियार भी थे। तो ये भी पता करना कि इनके पास ये हथियार कहाँ से आए, किसने दिए और उनका, जिन लोगों ने हथियार दिए उनका इस मामले में क्या कनेक्शन है, ये तीसरा और, और आखिरी जो हमारे सूत्रों से पता चला है बड़ी चुनौती क्राइम ब्रांच के सामने है। अभी तक क्राइम ब्रांच ने स्ट्रांगली तेरह प्लस पांच लोगों को गिरफ्तार किया है और आगे इस पर इन्वेस्टिगेशन जारी है। आने वाले कुछ दिन में हम एक्सपेक्ट करेंगे कि क्राइम ब्रांच की ओर से इसमें आधिकारिक बयान दिया जाएगा। Punekar News के लिए Tikam Shekhawat.